नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो हम जीरा साइज़ पे जो है बनाने जा रहे हैं। कई लोगों का कमेंट था कि जीरा साइज़ जो है आप Machali palan कैसे किया जाता है। तो दोस्तों, जो आप सामने ये तालाब देख पा रहे हैं, इसमें जो है जीरे साइज़ का जो है बच्चा फर्स्ट ब्रीडिंग का पहली टाइम का जो है इस दोनों में छोड़ा जाएगा। एक, एक तालाब ये है, एक तालाब उधर है। इन दोनों का पानी अब कम किया जा रहा है, उसमें का तो पानी बहुत कम हो गया है, मतलब इसको अब सुखाया जाएगा क्योंकि ये पुराना कल्चर हो गया था। तो एक बार इन मिट्टी को जो है थोड़ा चिटक करके जब धूप लगेगी तो सबसे अच्छा होता है। उसमें से जो भी बैक्टीरिया है, जो भी अमोनिया गैस है, वो सब तो ख़त्म ही हो जाएगा। जो कीड़े मकोड़े हैं सब डेड हो जाएंगे। तभी इसको पूरा साफ़ किया जा रहा है। आप देख सकते हैं इसमें, और इसमें पानी सिर्फ अभी बचा है, लगभग दो फीट में ये पानी होगा इसमें। इसमें भी जो है पानी निकाला जाएगा धीरे धीरे। उसमें से आज जो है मोटर लगी थी तो उसमें से निकाल दिया गया है। अभी इस जो सामने देख पा रहे हैं इसमें पानी थोड़ा सा बचा है, इसमें भी हालांकि निकाल दिया गया है। बगल में खेत वगैरह हैं, सिंचाई करने के लिए काम आ गया था ये पानी। तो अब कल जो है सिंचाई एक जन के करना है तो यही पानी हम उनको खेत में दे देंगे और ये जो है पूरा तालाब सूख जाएगा। तो इसी में हम लोग फर्स्ट ब्रीडिंग का बच्चा जो है ला करके इसमें डालेंगे, जो कि जीरा साइज़ का होता है। जीरा साइज़ मीन्स आप मान के चलिए बहुत छोटा छोटा बच्चा होता है। आप जो जीरा मसाले में यूज होता है, दाल में खाते हैं लोग डाल के, वही साइज़ का जीरे साइज़ का बच्चा होता है। हम स्पॉन की बात नहीं कर रहे हैं, स्पॉन तो बहुत अंडा होता है, समझ लीजिए वो चौबीस घंटे का बच्चा होता है। मछली से निकला हुआ चौबीस घंटे का बच्चे को जो है स्पॉन बोलते हैं। जो मछली का बच्चा निकल करके दस से बारह दिन का होता है उसको जीरा साइज़ बोलते हैं। तो इन दोनों में हम लोग जो है पहली ब्रीडिंग का, मतलब फर्स्ट ब्रीडिंग तो नंबर वन का बच्चा होता ही होता है, आपको हम कई वीडियो में बता चुके हैं। और बड़े बूडर का ही बच्चा हम लोग स्टॉक करते हैं और ब्रीडिंग कराते हैं। तो इन दोनों में जो है हम लोग स्टॉक करने हैं, क्योंकि आप मान के चलो कि मार्च के महीने में लास्ट मार्च तक जो है कई लोगों का ऑर्डर भी है, उसको भी हम भेज देंगे। उसके बाद जो है इसमें हम लोग मार्च के महीने में इसको डाल करके बच्चे का कल्चर करेंगे। और हम कई बार बता चुके हैं कि आप लोग जब जीरा साइज़ का बच्चा छोड़ते हैं तो जैसे इसमें आप देख पा रहे हैं दो से ढाई फीट पानी है, तो इतना ही पानी आपको रखना चाहिए। फ़िलहाल ये पानी गंदा हो गया है क्योंकि कल्चर हो चुका है इसमें, तो अब इसको सुखाया जाएगा। लेकिन आप ऐसे ही समझ लीजिए कि दो से ढाई फीट ही पानी आप रखा करिए, तभी बच्चे का जो परसेंटेज है, जो मतलब जो बच्चा बन के आपका निकलेगा वही अच्छे ढंग से आ पाएगा। अगर आपने पानी ज़्यादा रख दिया, कहीं चार फीट पाँच फीट रख दिया, तो जो इतना छोटा बच्चा है तो पानी का भी प्रेशर होता है। अगर बच्चा जो नीचे चला गया ऊपर नहीं आ पाता तो वो उसी में डेड हो जाता है। कई केसेसों में देखे होंगे आप लोग जो है बच्चे का परसेंटेज रेट मतलब जो सर्वाइवल रेट है वो बिल्कुल ही कम आता है। तो कई गलतियाँ होती हैं Machali palan में, तो जो हम तो वीडियो के माध्यम से सिखाते ही रहते हैं फ़िलहाल जितना हो सकता है। और अगर आपने ज़्यादा पानी रखा तो वही है, प्रेशर के नाते वो बच्चा झेल नहीं पाता और बच्चा डेड हो जाता है। तो पानी प्लीज़ जो है दो से ढाई फीट रखिएगा। जब जैसे जैसे आपका बच्चा इंक्रीज होता है वैसे वैसे आपका पानी जो है समरसेबल से आप भर करके उसको ऊपर लाते चले चलिए, क्योंकि उसको भी स्पेस चाहिए होगा जैसे जैसे वो मछली का बच्चा बढ़ेगा। तो जैसे जैसे आपका मान के चलिए आप 10 दिन में आधा फीट पानी बढ़ा दीजिए, हर 10 दिन में आधा फीट पानी बढ़ा दीजिए, ऐसा करते करते आपका दो महीने लगभग लग जाएगा चार फीट करने में। तो फिर दो महीने में वो बच्चे का भी साइज़ इंक्रीज हो जाएगा कि जो कि उतने फीट तक का पानी उसको चाहिए होगा, तब जाके वो कल्चर आपका अच्छे ढंग से संभव हो पाएगा। और ध्यान रखिएगा कि जो बच्चे का कल्चर करते हैं, जो जीरा साइज़ का करते हैं, उसमें जो है आपका जो पानी आप भरेंगे तो वो पानी जो है, जो नया पानी आप भरेंगे समरसेबल से, वो भी पानी लगभग 20 से 25 दिन पुराना हो, क्योंकि आप जानते हैं जीरा साइज़ का जो बच्चा होता है, हम स्पॉन की नहीं बात करते हैं, स्पॉन तो ताज़े पानी में भी डाल देंगे चल जाएगा, पुराने में डालेंगे तो क्या होता है वो तो हम नहीं जानते हैं। लेकिन जो जीरा साइज़ का होता है उसको पानी किस से तीस दिन तक का पुराना हो, पुराना चाहे जो हो, लेकिन नया पानी हो तो पुराना करके ही डालिए, क्योंकि जब स्पॉन उसका निकलता है तो छोटे से तालाब में उसको रखा जाता है, जो कि उसका पानी पहले से ही पुराना रहता है। अगर वहाँ से बच्चा निकल के आता है और इस तालाब में पड़ता है, अगर वो पानी भी नया रहेगा तो दोनों पानी अलग अलग हुए हैं। जहाँ से वो बच्चा आया है वो पानी तो पुराना है, आपका पानी ये नया है, तो उसका जो घर आप बनाए हैं रहने के लिए वो अनकंफर्टेबल महसूस करेगा, तो उससे भी मछलियाँ स्ट्रेस में आके मर जाती हैं। तो वो भी खासा ध्यान आप लोग रखिएगा कि पानी जो है 20 से 25 दिन पुराना हो जाए आपका। इसीलिए हम लोग इसको जो है अब इसको सुखाने के लिए जो है छोड़ दे रहे हैं। अभी थोड़ा पानी है तो इसका भी पानी निकाल करके जो है बाहर करके, या फिर इतना है तो इतना तो आप आराम से सूख ही जाएगा, क्योंकि अभी हमको मार्च में जो है बच्चा इसमें स्टॉक करना है, क्योंकि अभी ठंड है तो इतना ज़्यादा पानी सूख नहीं पाता है। तो धीरे धीरे ये सूखेगा और आराम से जो है हम लोग इसमें जीरा साइज़ का बच्चा आराम से ला के इसमें डालेंगे। और दोस्तों, अगर आपको भी जीरा साइज़ का मछली का बच्चा चाहिए, किसी भी प्रकार का हो, चाहे रोहू, कतला, नैन, ग्रास कार्प, चाहे जो भी हो, अगर आप हमसे मंगाना चाहते हैं फर्स्ट ब्रीडिंग का, बड़े बूडर का, अच्छी क्वालिटी का, तो आप हमको जो है दिए गए नंबर पे आप हमसे संपर्क करके आपका जो भी नियर बाई रेलवे जंक्शन रहेगा वहाँ तक हम भेज देंगे, वहाँ से आपको रिसीव करके अपने तालाब में ले जाके छोड़ देना होता है।
तो जिन भाई लोगों को अगर चाहिए होगा तो हमें आप स्क्रीन के दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। हमने जो है नंबर कॉर्नर में लगा रखा है तो आप हमसे बात भी कर सकते हैं उसके अगर कोई की कुछ क्वेश्चन हो, कोई पूछना चाहता हो कोई चीज़ को। तो ये रहा। और दूसरा जो है, आप लोग जानते हैं कि जो बच्चा जब छोटा रहता है जीरा साइज़ का, मछली का बच्चा, तो उसको खिलाने में जो है कई लोग जो है दाना डाल देते हैं, जो फ्लोटिंग फ़ीड होता है उसको ही डाल देते हैं। तो दोस्तों फ्लोटिंग फ़ीड जो है वो बच्चा नहीं उठा पाएगा। आप ऐसे मान के चलिए उसको जो है लिक्विड फॉर्म में देना पड़ेगा। लिक्विड मीन्स आप द्रव्य के रूप में दीजिए। द्रव्य मीन्स आप बताएँ कि आपको कि पानी के रूप में आप उसको दीजिए, मतलब घुला हुआ आप उसको फीडिंग दीजिए, तो जो है अच्छे ढंग से वो फीडिंग को मतलब छाटता है। आप समझ लीजिए छोटा बच्चा रहेगा तो उसका मुंह ही एकदम छूटा रहेगा तो वो खा नहीं पाएगा, वो सिर्फ चाटता है। तो वो आप पानी पे छिड़काव करके उसको फीडिंग के रूप में आप तीन बार जो है दिन में कम से कम तीन बार उसको फीडिंग कराइए तो सबसे अच्छा रहेगा। और ध्यान दीजिएगा, जब मछली का बच्चा आप जो पॉलीथीन्स होती हैं जो आता है, अगर वो आ गया है आपके पास और आप लेके आए हैं, ऐसा नहीं कि जैसे ही आया वैसे तालाब में जो है ले जा कर के आप डायरेक्ट जो है छोड़ दिए हैं, ऐसा मत करिएगा। जैसे जो पानी हो आपके पास दो ढाई फीट, पहले पॉलीथीन बॉक्स से निकालिएगा, आप उसके पानी के ऊपर रख दीजिएगा दस पाँच मिनट के लिए, ताकि आपके तालाब का पानी का टेम्परेचर और जो पानी पॉलीथीन में है उसका टेम्परेचर दोनों मैच हो जाए, मतलब बराबर हो जाए। अगर कोई गर्म है तो वो ठंडा हो जाएगा, अगर ये ठंडा है तो वो गर्म है तो वो भी बराबर मतलब मेंटेन हो जाएगा दोनों पानी का टेम्परेचर। तब जाके एक एक पैकेट जो है आप खोल करके उसको तालाब में छोड़ सकते हैं। उससे क्या होगा, अगर जैसे आपका पानी बहुत ज़्यादा गर्म है ऊपरी सतह का और आप जो पॉलीथीन है उसको ला करके डायरेक्ट छोड़ दिए हैं, तो पानी तो एक तो उसका गर्म है, ये तो ठंडा है, जैसे ही उसको लगेगा तो वो तो वैसे ही डेड हो जाएगा बच्चा। तो दोनों का टेम्परेचर मेंटेन हो जाए तब आप आराम से उसमें बच्चा छोड़ सकते हैं। तो दोनों का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए भी हम आपको बता दिए हैं। आगे किसी वीडियो में और कोई जानकारी रहेगी तो हम उसको भी बताने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों जो भी भाई लोग नए आए हो चैनल पे, प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम ऐसे ही वीडियो बना के आप सभी को दिखाते रहें। और जिन भाई लोगों को कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट हमें दे सक छोड़ सकते हैं, हम उस पर जो है आपको आंसर करेंगे। और कोई भी क्वेश्चन अगर नहीं समझ में आता तो आप हमें डायरेक्ट फ़ोन करके भी हमसे आप सलाह मशवरा कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी है हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बाय बाय।